Hello everyone and welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का संग्रह किया जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए आज का लेसन अपन शुरू करते हैं। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram Channel के ऊपर फॉलो कर लेना, वहाँ पर मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन और पीडीएफ सबसे पहले आपको प्रोवाइड हो जाता है। देखिए पहला क्वेश्चन आपको देखा है, राजस्थान के कौन से प्रदेश में एंटीसोल समूह की मृदा मिलती है? तो राजस्थान का जो पश्चिमी प्रदेश है वहाँ पर एंटीसोल समूह की मृदा मिलती है। तो इसमें ऑप्शन सेकंड क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नागालैंड के पर्वत क्रमशः बंजर होते जा रहे हैं, इसका प्रमुख कारण क्या है? नागालैंड के पर्वत क्रमशः बंजर होते जा रहे हैं, इसका प्रमुख कारण क्या है? उग्रवाद है, झूमिंग कृषि है, शहरीकरण है, या फिर तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या में वृद्धि। तो देखिए इसका कारण है झूमिंग कृषि। आदिवासी जो लोग हैं वहाँ पर झूमिंग कृषि करते हैं, जिसके कारण नागालैंड में पर्वत है वो बंजर होते जा रहे हैं। निम्नलिखित में से खनिज संसाधनों की सर्वाधिक जहाँ है वहाँ पर कौन सा है? यानी खनिज संसाधन है वो सर्वाधिक कहाँ पर है? कर्नाटक में है, महाराष्ट्र में है, केरल में है, या फिर तमिलनाडु में है? तो देखिए कर्नाटक क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्न कथनों के ऊपर विचार करना है और नीचे दिए गए कोट के आधार पर आपको चयन करके बताना है। तीन कथन दे रखे हैं। चीनी उत्पादन प्रक्रम में शीरा एक उपोत्पाद है और चीनी कारखानों में चीनी मिलों में से निकाल निकली खोई भाप बनाने के लिए बॉयलरों में ईंधन के रूप में प्रयोग की जाती है और कच्ची सामग्री के रूप में गन, केवल गन्ने से ही चीनी का उत्पादन होता है। केवल गन्ने से ही चीनी का उत्पादन होता है कच्ची सामग्री में। यह कथन आपको इसमें गलत दे रखा है और फर्स्ट और सेकंड कथन है वो आपको इसमें सही दे रखे हैं। तो कूट आपको फर्स्ट और सेकंड कौन से ऑप्शन में दे रखा है? फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए ऑप्शन फर्स्ट क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा संग्रहकार है? वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा संग्रहकार कौन सा है? सौर ऊर्जा है, परमाणु ऊर्जा है, ज्वारीय ऊर्जा या फिर भू ऊष्मीय ऊर्जा? तो देखिए सौर ऊर्जा क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। भारतीय मानक समय किस रेखा के ऊपर अपनाया गया है? भारतीय मानक समय कौन सी रेखा पर अपनाया गया? तो ये क्वेश्चन तो आपको पता होना चाहिए। देखिए ऑप्शन इसमें सेकंड क्या होगा, साढ़े बयासी डिग्री क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से सबसे अधिक वन आच्छादन कौन से राज्य में है? क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको बताना है भारतीय राज्यों में सबसे अधिक वन कौन से राज्य में है? अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर ओडिशा।
तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? मध्य प्रदेश, ऑप्शन थर्ड। भारत में कुल विद्युत शक्ति में जल विद्युत शक्ति का योगदान लगभग कितना है? आधा है, एक चौथाई है, एक तिहाई है या फिर पांचवा भाग है? भारत में कुल विद्युत शक्ति में जल विद्युत शक्ति का योगदान कितना है? कितना है? पांचवा भाग है। ऑप्शन फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से आपको संबंध बताना है। एक तरफ उद्योग दे रखे हैं और दूसरी तरफ उर्वरक क्षेत्र दे रखे हैं और नीचे दिए गए कूट के आधार पर आपको चयन करके बताना है। देखिए मूलभूत उद्योग, तो ये इसमें पेट्रोलियम इसका करेक्ट आंसर होगा। सामरिक उद्योग की बात करें तो शस्त्र और गोला बारूद होगा। उसके बाद में क्रांतिक उद्योग, तो ये तो ऑटोमोबाइल ही होगा। और माल आधारित उद्योग, तो ये उर्वरक। तो दो चार तीन एक, दो चार तीन एक आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है? देखिए दो चार तीन एक आपको फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है। ऑप्शन फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत के निम्न राज्यों में किसमें प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? प्रति व्यक्ति आय सबसे कम कौन से राज्य में है? बिहार में, ओडिशा में, उत्तर प्रदेश में या वेस्ट बंगाल में? तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? बिहार के अंतर्गत। शेखावाटी ख्याल के प्रवर्तक कौन है? शेखावाटी ख्याल के प्रवर्तक बंशीधर शर्मा है, लक्ष्मीराम है या फिर नानूराम है, मोतीलाल है। शेखावाटी ख्याल के प्रवर्तक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा नानूराम, ऑप्शन थर्ड। जयसमंद से और आगे पूर्व में कटा फटा जो टीलेनुमा और जो अनियमित धरातल है उसको किस नाम से जाना जाता है? लसाड़िया का फटार, उदयपुर बेसिन, गिरवा या फिर जयपुर बेसिन। जयसमंद से आगे पूर्व में कटा फटा टीलेनुमा और अनियमित धरातल उसको किस नाम से जानते हैं? देखिए लसाड़िया के पठार के नाम से उसको जाना जाता है। इस पठार की ऊंचाई सवा तीन सौ मीटर से लेकर साढ़े छः सौ मीटर तक है और यह पठार है वो उदयपुर में है। काष्ठ प्रासाद स्थित है। काष्ठ प्रासाद कहाँ पर स्थित है? कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़। चारों आपको हाड़ौती प्रदेश के जिले दे रखे हैं। और काष्ठ जो प्रासाद है वो कहाँ पर स्थित है? झालावाड़ में है। ऑप्शन फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से राजस्थान का कौन सा भौतिक विभाग गोंडवाना लैंड का हिस्सा है? कौन सा भौतिक विभाग गोंडवाना लैंड का हिस्सा है? उत्तरी पश्चिम मरुस्थलीय प्रदेश, पूर्वी मैदानी भाग, सीमावर्ती इलाके या मध्यवर्ती अरावली पर्वतीय प्रदेश। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? मध्यवर्ती अरावली पर्वतीय प्रदेश। मेवाड़ के महाराणा जय सिंह ने गोमती नदी के ऊपर बांध बनाकर जयसमंद झील का निर्माण करवाया, जो कि उदयपुर से इक्यावन किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है। इसका निर्माण कौन सी शताब्दी में करवाया गया था? जयसमंद झील का निर्माण कौन सी शताब्दी में करवाया गया था? सत्रहवीं, सोलहवीं, अठारहवीं, पंद्रहवीं।
तो देखिए इसका निर्माण करवाया गया था सत्रहवीं शताब्दी के अंतर्गत। इसको ढेबर झील के नाम से भी जाना जाता है। सोलह सौ पचासी से लेकर सोलह सौ इक्यानवे के मध्य इसका निर्माण करवाया गया था। कौन सी देवी के ऊपरी हिस्से में पंच देवी की प्रतिमाएं उत्कीर्ण की गई हैं? शीतला माता, नारायणी माता, शीला माता या फिर शाकंभरी माता। कौन सी देवी के ऊपरी हिस्से में पंच देवी की प्रतिमाएं उत्कीर्ण है? तो देखिए शीला माता इसका करेक्ट आंसर होगा। जलोढ़ या कछारी मिट्टी नदियों द्वारा बहाकर लाई हुई मिट्टी होती है जो कि राजस्थान में कहाँ पर पाई जाती है? जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर और अलवर और जयपुर के क्षेत्र में। जलोढ़ मिट्टी कहाँ पर पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? अलवर, जयपुर, ऑप्शन फोर्थ। निम्न में से कौन सी फसल उनालू फसलों में नहीं आती? उनालू फसलों में कौन सी नहीं आती? गेहूं, चना, जौ, कपास। तो देखिए कपास क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। रबी की फसलों को उनालू फसलों के नाम से जाना जाता है और जो कपास होता है वो रबी की फसलों में शामिल नहीं होता। संगत बताना है, राणा सांगा के द्वारा लड़े गए युद्ध, राणा सांगा के द्वारा लड़े गए युद्ध कौन कौन से हैं? बयाना का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में, बाद खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में, गागरोन का युद्ध पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में, और ये सभी संगत हैं, यानी कि तीनों ही आपको सही दे रखे हैं। तो देखिए इसके अंतर्गत आपको तीनों ही सही दे रखे हैं, ऑप्शन फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये कौन कौन से राजाओं के द्वारा, शासकों के द्वारा लड़े गए थे वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। राजस्थान में प्रथम चीनी उद्योग कहाँ पर स्थापित किया गया? राजस्थान में प्रथम चीनी उद्योग कहाँ पर स्थापित किया गया? ब्यावर, गंगानगर, भोपाल सागर या केशोरायपाटन? तो देखिए भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत राजस्थान में प्रथम चीनी उद्योग स्थापित किया गया था, the Mewar sugar mills limited. सामाजिक विज्ञान अध्ययन करता है, समाजों का अध्ययन करता है, सरकारों का, व्यक्तियों का या फिर दर्शनों का। सामाजिक विज्ञान किसका अध्ययन करता है? किसका अध्ययन करता है? समाजों का अध्ययन करता है। ऑप्शन फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। जहां मस्तिष्क बिना भय के हो, ये कथन किसके द्वारा कहा गया था? महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर या सरदार भगत सिंह। जहां मस्तिष्क बिना भय के हो, ये कथन किसने कहा था? तो देखिए रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा यह कथन कहा गया था। सामाजिक विज्ञान पढ़ाने में आने वाली कठिनाइयों में से प्रमुख कठिनाई कौन सी है? परिवर्तित होते रहना, बहुत जटिल होना, अस्तित्वहीन होना या स्थानिक होना। सामाजिक विज्ञान पढ़ाने में आने वाली कठिनाइयों में सबसे प्रमुख कठिनाई कौन सी होती है? परिवर्तित होते रहना। एक बच्चे की शिक्षा का स्थान कौन सा है? स्कूल, समाज, घर, तीनों, स्कूल या फिर केवल समाज या फिर केवल घर।
एक बच्चे की शिक्षा का स्थान कौन सा है? तो देखिए स्कूल, समाज और घर तीनों हो गए। ऑप्शन फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। एक शिक्षक को निम्न गुणों को अपनाना चाहिए। एक शिक्षक के अंतर्गत कौन से गुण होने चाहिए? अभिनय का, संवाद कला का, अधिगम का या विभिन्न भूमिका निभाने वाला? तो एक शिक्षक के अंतर्गत विभिन्न भूमिकाओं को निभाने का गुण होना चाहिए। प्राथमिक और द्वितीय स्तरों में क्या अंतर है? प्राथमिक और द्वितीय स्तरों में क्या अंतर है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। देखिए इसका करेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूं। प्राथमिक स्रोत व्यक्ति से, सूचना से, काल से और अध्ययन किए जाने वाले विचारों से गहन संबंध रखता है। ऑप्शन थर्ड क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। प्रोजेक्ट वर्क महत्वपूर्ण होता है, क्यों महत्वपूर्ण होता है? देखिए प्रोजेक्ट वर्क महत्वपूर्ण होने के पीछे आपको चार रीजन दे रखे हैं, कौन सा महत्वपूर्ण होता है ये आपको बताना है। देखिए करके सीखना और सीखने का महत्वपूर्ण तरीका है, ये प्रोजेक्ट वर्क महत्वपूर्ण होता है। ठीक है, अगला दे रखा कक्षा में शिक्षण कार्य होने चाहिए गहन, एक पक्षीय, पारस्परिक क्रिया के द्वारा या फिर सरल। कक्षा में शिक्षण कार्य कैसे होने चाहिए? पारस्परिक क्रिया के द्वारा कक्षा में शिक्षण कार्य होने चाहिए। सामाजिक विज्ञानों की शिक्षण तकनीकों में शामिल किया जा सकता है, किसको शामिल किया जा सकता है? वार्तालाप, गतिविधि, लेक्चर्स, प्रोजेक्ट या फिर सभी को। सामाजिक विज्ञान की शिक्षण तकनीकों के अंतर्गत इन सभी को शामिल किया जा सकता है। उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए सही नहीं है? कौन सा सही नहीं है सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा इससे शिक्षकों के ऊपर बोझ बढ़ जाता है। यह कथन आपको इसमें गलत दे रखा है, इसलिए ऑप्शन फोर्थ क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया ही सीखने को मिला होगा। And this is the end of the video. Thanks for listening. God bless you all.